Hello everyone, welcome to Avanti classes. My name is Manjeet Bhardwaj, I am your chemistry lecturer. तो आज हम इक्विलिब्रियम, आयनिक इक्विलिब्रियम का सेकंड लेक्चर करने वाले हैं। इसके अंदर एसिड बेस कॉन्सेप्ट मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर आपको बताया था, तो कुछ कुछ वैसा ही होने वाला है इसके अंदर, ठीक है। एसिड बेस कॉन्सेप्ट वो सेम टू सेम, बट उसको थोड़ा डिटेल के अंदर पढ़ने वाले हैं। Let's start the lecture. Okay, first of all वही पीछे वाली स्लाइड अभी Arrhenius acid base concept वाली, ठीक है। तो ये क्या होता है मैं इसको फिर से रिवाइज कर, कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पर एसिड याद है सभी को ये या नहीं याद है? Arrhenius acid, हम्म, Arrhenius एसिड क्या होता है तो मुझे बोल के रिपीट करके बताओ भाई।
याद है सर।
एच पॉजिटिव आयन डोनेट करने वाला होता है ना, और OH नेगेटिव आयन को
ओ
डोनेट करने वाला, OH नेगेटिव आयन को डोनेट जो करता है वो होता है Arrhenius बेस, ठीक है। ये टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा ना, ये बच्चे इसी एसिड बेस के कॉन्सेप्ट को जानते हैं। अब ब्रोंस्टेड लोरी कॉन्सेप्ट, ठीक है। ब्रोंस्टेड ने कहा H positive ion को डोनेट करने वाला एसिड है, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन अगर OH ना हो तो H negative ion को एक्सेप्ट करने वाला ये भी एसिड होता है, ठीक है। ये ब्रोंस्टेड लोरी ने कहा। फिर लेविस आया, लेविस कहता कि अगर H ही ना हो तो, तो लोन पेयर को, इलेक्ट्रॉन्स को, लोन पेयर को एक्सेप्ट करने वाला, डोनेट नहीं, एक्सेप्ट करने वाला एसिड होता है, और लोन पेयर को, लोन पेयर को डोनेट करने वाला बेस होता है। एग्जाम्पल, बेस्ट एवर एग्जाम्पल है इसका अमोनिया NH3, और इसका एग्जाम्पल है BH3, है ना। ये एसिड एंड बेस है, ये हम पीछे वाले लेक्चर में कर चुके हैं। अब इसी चीज को थोड़ा डिटेल में लेंगे एक एक करके, है ना। Arrhenius कॉन्सेप्ट, सबसे पहले Arrhenius कॉन्सेप्ट क्या होता है तो ये आप लोग जानते हो, इसलिए मैं फास्ट एंड फॉरवर्ड इसको बता रहा हूँ। जो रिलीज करता है H positive ion acid है, सब्सटेंसेस आर कॉल्ड एसिड्स, और जो डोनेट रिलीज करता है OH नेगेटिव आयन वाटर में, that are called bases, ठीक है। यही तो हमने किया था, H positive ion donate करना और OH नेगेटिव आयन डोनेट करना। Arrhenius एसिड, अब Arrhenius Acid Base तो दोनों इसमें इकट्ठे बता दिए गए हैं। अब यहाँ Arrhenius एसिड को अकेला उठा रहा है और इसको ये डिटेल में कर रहा है। The substances that dissociate water to give hydrogen ion, जो हाइड्रोजन आयन देते हैं वो Arrhenius एसिड होते हैं, H positive ion donate करने वाले। आयन हाइड्रोजन का आयन होता है या प्रोटॉन कह सकते हो। हाइड्रोजन के पास में एक न्यूक्लियस है और उसके चारों तरफ एक इलेक्ट्रॉन बेचारा घूमता रहता है। इलेक्ट्रॉन हमने बाहर निकाल लिया तो बचा क्या, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस पे क्या होता है, एक प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, तो बस इतना ही। तो बेचारा ये बच गया हाइड्रोजन का प्रो, प्रोटॉन ओनली। ये सिर्फ प्रोटॉन बचता है, याद रख लेना, ओनली प्रोटॉन होता है, इसके बाहर इलेक्ट्रॉन नहीं होता।
ठीक है, तो यही एच पॉजिटिव आयन होता है। बढ़िया चीज है ना, प्रोटॉन देखने को मिलता है, ठीक है, वाटर में हमेशा होता है प्रोटॉन, तो इट इज नॉट मैंडेटरी। अब यहाँ पर ना कुछ इसने इंस्ट्रक्शन दे रखी है कि क्या सिर्फ एसिड यही होते हैं, दसवीं क्लास में आपने इतना ही पढ़ा ना, ठीक है, तो क्या सिर्फ एसिड यही होता है? It is not mandatory that all acid contain H positive ion and all bases contain OH negative ion. तो ये कभी भी जरूरी नहीं है सभी acid H positive ion donate करें और सभी bases OH negative ion. Example इसके कुछ एक्सेप्शन वाले दे रखे हैं, देखो भाई एसिड और बेस ये एक्सेप्शंस हैं, ठीक है, ये दोनों के दोनों क्या हैं, यहाँ पर आप इन्हें एक्सेप्शन मान लो, Arrhenius एसिड और Arrhenius बेस नहीं है, ठीक है, तो ये क्या है फिर, एसिड बेस तो है डेफिनेटली है, बट Arrhenius लिमिटेशन, तो हम इसे लिमिटेशन मानेंगे। समझ में आ गया कि एसिड बेस हैं बट Arrhenius के अकॉर्डिंग तो नहीं है। ये बात क्लियर है सबको?
Yes sir.
Carbon dioxide क्या है, एसिड है, तो ये Arrhenius के अकॉर्डिंग नहीं है, ठीक है। Arrhenius तो कहता है कि भाई जिसके पास H positive donate करने को नहीं वो एसिड नहीं हो सकता, जिसके पास OH नेगेटिव डोनेट करने को नहीं वो तो बेस नहीं हो सकता। तो इसको बेचारे को जितना पता था उसने बता दिया। आगे रिएक्शन देखिए, यहाँ क्या हो रहा है, अमोनिया वाटर के साथ रिएक्शन कर रही है, NH4 बना रही है, H positive ion accept कर रही है, ये एक्सेप्ट कर रही है ना, ब्रोंस्टेड लोरी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग क्या है ये H positive ion accept करने वाला बेस होता है, इसने एक्सेप्ट किया तो ब्रोंस्टेड ये बेस हो गया। यस क्लियर है बेटा, ब्रोंस्टेड लोरी ने ये कॉन्सेप्ट बताया था। हाँ भाई सबको समझ में आया, इसने H positive ion accept कर लिया इसलिए ये बेस है। ये बात क्लियर हुई सभी को? यस बेटा, किसी को नहीं समझ में आई है?
Yes sir.
Okay thank you Naina बेटा। बाकी सब सो रहे हैं क्या? हमारी क्लास में सोने वाले बच्चे बहुत सारे हैं, है ना, दो तीन मिनट में सो जाते हैं।
Yes sir.
Okay thank you. <laughs> चलो तो अब आगे बढ़ते हैं इसी में। तो एक और चीज मैं इसमें बताने वाला था, इसलिए पूछ रहा था स्पेशली कि ये समझ में आया होगा। तो ब्रोंस्टेड लोरी ने तो कहा जो H positive ion accept करता है बेस होता है, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट था जो लोन पेयर डोनेट करता है, यहाँ अमोनिया लोन पेयर डोनेट कर रही है H positive ion को, है ना, H positive ion को, तो इसलिए कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा। तो ये क्या है, जो लोन पेयर डोनेट करता है वो बेस होता है। ये किसने कहा था, ये लेविस ने कहा था। तो ये लेविस बेस है अमोनिया, और ब्रोंस्टेड लोरी बेस भी है अमोनिया। तो अमोनिया एक से ज्यादा, मतलब दोनों बंदों ने ये बात कंफर्म की थी, दोनों की थ्योरी पर सही बैठ रही, तो इसको दोनों का बेस कहा जा सकता है कि ये लेविस बेस भी है और ब्रोंस्टेड लोरी बेस भी है। ये बात समझ में आ गई होगी अब, है ना। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ने जो कहा उसके ऊपर ही लागू होगा, ये दो तीन तीनों पर लागू हो सकता है। तीनों के कॉन्सेप्ट किसी एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल पर अप्लाई हो सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बेटा।
सर ये एन एच थ्री में तो ओ एच भी तो दे रहा है।
हाँ OH दे रहा है। ये ये भी एक कॉन्सेप्ट कर सकते हो कि अमोनिया जो है वाटर के साथ रिएक्शन करके OH दे रहा है। ठीक है? तो OH डोनेट कर रहा है। तो OH तो खुद क्या होता है? जो OH डोनेट करे, उसको क्या बोलते हैं? बेस तो ये बेस है, ठीक है। पर OH डोनेट किसने किया? वाटर में से OH निकला। देखो उल्टा कॉन्सेप्ट चल रहा है। वाटर में से OH नेगेटिव आयन निकल गया और H positive ion इसके साथ जुड़ गया अमोनिया के साथ।
Yes sir.
तो ये उल्टा कॉन्सेप्ट चल रहा है। तो इसको मतलब इसके बारे में मत सोचना, वरना सारा कॉन्सेप्ट वो कहते हैं ना सब रबड़ी बन जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, है ना? तो don't think about this सीधी सीधी रिएक्शन में चलिएगा एक बार, उस कॉन्सेप्ट को पक्का कीजिएगा, फिर इसके बारे में भी बताऊँगा कि ये भी एक अलग थ्योरी है, वरना अभी ना आप ज़्यादा ही कंफ्यूज हो जाएगा।
Yes sir.
ब्लेंडर होता है ना जो ब्लेंड करके सबको मिक्स कर देता है, वो मिक्स हो जाएगा सारा कॉन्सेप्ट। तो फ़िलहाल जो बता रहा हूँ सिर्फ़ उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो सिंपल सी बात है, जो चीज़ लिखी हुई है बस उसको अच्छे से याद करो, आगे बढ़ेंगे फिर। टाइप ऑफ़ एसिड, अभी एसिड के भी टाइप होते हैं अब, ठीक है? मोनोबेसिक एसिड, मोनोप्रोटिक। मोनोबेसिक का मतलब है बेसिक, एसिड के लिए बेसिक वर्ड और बेस के लिए एसिडिक वर्ड लगाते हैं, ठीक है? याद रख लेना। तो मोनोबेसिक का मतलब होता है जो एक ही H positive ion को डोनेट करे, ठीक है? बेसिक मतलब H positive ion को डोनेट करने वाला, एक H positive ion donate करे वो मोनोबेसिक, दो करे और डाई बेसिक, तीन करे वो ट्राई बेसिक होगा, एंड सो ऑन, ठीक है? तो यहाँ या फिर उसे मोनोप्रोटिक कह सकते हैं। प्रोटिक का मतलब क्या है? H positive ion, ठीक है? That is proton, protic stands for proton, ठीक है? एक मिनट रुकिए बेटा, वेट अ मोमेंट, ठीक है? तो यहाँ मोनोप्रोटिक समझ में आया होगा, या मोनोबेसिक, इसका मतलब एक H positive ion जो डोनेट करता है, सिंगल H positive ion, कोई एसिड है जो एक ही है single H positive ion donate करता है। दूसरा कोई बे ऐसा एसिड है जो दो H positive ion donate करे, two H positive ion donate करे, वो डाई बेसिक, ठीक है? एग्जाम्पल, पहले का एग्जाम्पल है H C L C S three C O H, दूसरे का एग्जाम्पल है H two S O four, दो एच पॉजिटिव आयन डोनेट कर सकता है, H two C two O four, दो एच पॉजिटिव आयन डोनेट कर सकता है। H two C two O four क्या है भाई, पता है किसी को? Oxalic acid, Oxalic acid बेटा पिछली क्लास में हमने इसको पढ़ा था, ऑक्सैलिक एसिड, ऑक्सैलिक एसिड होता है C2, आप गिन सकते हैं, दो हाइड्रोजन, दो कार्बन और चार ऑक्सीजन है।
No sir.
ऑक्सैलिक एसिड दो कार्बोक्सिलिक एसिड के ग्रुप है। H2SO4 का एग्जांपल दे रखा है, दो H positive ion donate करता है, SO4 पर टू नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव दिखा रखा है ना, SO4 पर टू नेगेटिव होएगा, ये गलत दिखा रखा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। खैर कॉमन सी चीज है ये, छोटी मोटी गलतियाँ। Tri basic, tri trip tri protic, जो तीन H positive ion donate करे, ठीक है? तो ट्राई बेसिक होगा जो तीन डोनेट करता है। एग्जांपल है H three P O four H three A S arsenic A S stand for arsenic O four ठीक है? अब एक चीज़ बताता हूँ H three P O four तो इन्होंने दे दिया, तीन एच पॉजिटिव आयन डोनेट करेगा। इसके दो भाई और होते हैं, वैसे काफ़ी सारे भाई हैं इसके। H three P O three H three P O two अब ये जो थ्री वाला है, यहाँ पर ऑक्सीजन तीन है, जहाँ ऑक्सीजन चार थे तो तीन तीन हाइड्रोजन दे रहा था, ऑक्सीजन तीन है तो दो दो एच पॉजिटिव आयन डोनेट करता है ये अकेला। है ना कमाल की बात? और ये जो होता है, ये एक ही एच पॉजिटिव आयन डोनेट करता है। ऑक्सीजन के कम या ज़्यादा होने से इसके एच पॉजिटिव आयन का डोनेशन जो है वो कम या ज़्यादा हो जाता है। क्लियर है? जबकि तीनों के पास तीन हाइड्रोजन है तो ऐसा मत समझना कि आपने देख लिया आगे तीन एच है तो तीनों डोनेट कर देगा, आगे दो एच है तो दोनों डोनेट कर देगा। डिपेंड करता है, कई एसिड एक्सेप्शन भी दिखाते हैं। उनका इंटरनल रीजन हम प्लस टू क्लास में पढ़ेंगे जब इसका स्ट्रक्चर स्टडी करेंगे। फॉस्फोरिक एसिड का H3PO3, H3PO2 और H3PO4 इन सब के स्ट्रक्चर्स आएँगे डिटेल में, ठीक है? तब आपको ये समझ में आ जाएगा, देख के समझ में आ जाएगा कि हाँ क्या और दो क्यों छोड़ रहे हैं, ठीक है? लेकिन फ़िलहाल के लिए याद को दो उसमें लिखा ही हुआ है PO3 और H3PO2 जो है वो two and one H positive ion respectively donate करते हैं। यस बेटा, समझ में आ गया है सबको?
Yes sir.
Clear है सभी को? यस और not?
Yes sir.
ठीक है, ओके, thank you. आगे बढ़ते हैं जरा। ओके, थ्योरी तो डिफेक्ट विफेक्ट कुछ नहीं है भाई, सीधी सी बात है। ये आर्नियस थ्योरी के बारे में कह रहा है, डिफेक्ट्स के बारे में ऐसा कुछ नहीं है कि इसके डिफेक्ट है, जस्ट आर्नियस थ्योरी है ये। ये क्या कहती है आर्नियस थ्योरी, तो इसको देखिए जरा। एच पॉजिटिव एक्सट्रीमली हाइड्रेटेड, ये बोल रहा है कि ये एच पॉजिटिव एक्सट्रीमली हाइड्रेटेड होता है, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब हम यहाँ डिस्कस करेंगे कि एच पॉजिटिव आयन जो है जब वाटर के साथ जुड़ता है तो वो बनाता है H3O positive. इसमें फिर से वाटर जुड़ जाता है, एक दूसरा मॉलिक्यूल वाटर का, और ये बनाता है H3, H3 नहीं सॉरी, कितने हो गए भाई, H कितने हो गए, हाँ फाइव, H five O two, और पॉजिटिव तो पॉजिटिव रहेगा ही। फिर से अगर वाटर जुड़ जाए तो, तो ये बनाएगा H seven O three positive. फिर से प्लस में इसके वाटर आ जाए तो, तो ये बना देगा H nine O three, three नहीं four, O four positive. Yes बेटा, ये समझ में आ रहा है? ये ऐसे लाइन लगी रहती है, एच पॉजिटिव आयन डोनेट करता रहता है, वो आगे ऐसे आगे पानी इसमें जुड़ता रहता है, पानी जुड़ गया जुड़ गया जुड़ गया जुड़ गया जुड़ गया, पानी जुड़ता रहता है। यस क्लियर है सभी को?
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
Okay ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं जरा। नेक्स्ट देखो, तो अब इसने बोला, यहाँ पर मैं इसका स्ट्रक्चर बता दूं, यहाँ इन्होंने पिरामिडल, ट्राइगोनल और पिरामिडल हाइड्रोनियम आयन का स्ट्रक्चर बता रखा है, तो मैं हाइड्रोजन हाइड्रोनियम आयन का स्ट्रक्चर बताता हूँ कैसे होता है उसका structure. H three O positive, इसके स्ट्रक्चर की बात कर रहा अकेला, ठीक है, एच थ्री ओ पॉजिटिव का, तो हम सिर्फ इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे एच थ्री ओ पॉजिटिव का। भी एसिड, पानी वाले एसिड जो होते हैं ना, वो इस फॉर्म में रहते हैं। पानी वाले एसिड हमेशा H three O positive form में रहते हैं और इसी को बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन। नाम याद रख लेना इसका, हाइड्रोनियम आयन, ठीक है। चलो मैं इसको भी बॉक्स कर देता हूँ, हाइड्रोनियम, ठीक है, एंड आयन, और दूसरा यहाँ पे आयन, हाइड्रोनियम आयन, ठीक है, हाइड्रोनियम आयन। अब आगे बढ़ते हैं इसी में, तो देखिए इसका स्ट्रक्चर याद करो, आपको याद आ जाएगा। दो हाइड्रोजन हैं, तीसरा हाइड्रोजन भी जुड़ा होता है, ठीक है, ऑक्सीजन के ऊपर, और एक लोन पेयर। यहाँ ऑक्सीजन की जगह नाइट्रोजन रख दोगे वही स्ट्रक्चर बनेगा, बट यहाँ ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है, क्योंकि पास ऑक्सीजन के पास दो ने डोनेट कर दिया एच पॉजिटिव को, और नीचे देखो, नीचे क्या बन रहा है, नीचे ट्रायंगल बन रहा है और ऊपर पिरामिड शेप है और उसके ऊपर वो है, तो इसीलिए इसका नाम है trigonal pyramidal, that is the name of the structure. और ये क्या है, एच थ्री ओ पॉजिटिव है बेटा, एच थ्री ओ पॉजिटिव सबको पता लग गया क्या होता है ये? Yes guys, ठीक है।
Yes sir.
अब देखो ये बना कैसे था, एच पॉजिटिव प्लस वाटर, तो वाटर में ऑक्सीजन था और हाइड्रोजन लगे हुए थे, और इसके पास दो लोन पेयर थे, यानी चार इलेक्ट्रॉन पड़े थे ऑक्सीजन के पास। तो ये एक इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इससे ये बना, कैसे बना है वो देखो अब जरा। ये क्या करेगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन जो है वो अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है वो डोनेट, ये lone pair same to same ऐसे रहेगा, एक इलेक्ट्रॉन इसने डोनेट कर दिया हाइड्रोजन को, तो हाइड्रोजन का पॉजिटिव जो था वो चला गया, ऑक्सीजन ने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया, इसका एक इलेक्ट्रॉन घट गया, उसका तो बढ़ गया, तो वो तो पॉजिटिव से न्यूट्रल हो गया और ये पॉजिटिव हो गया, और दोनों के बीच में बन जाता है बॉन्ड, ठीक है। तो दोनों के बीच में इस तरह से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है, क्योंकि जिसने किसने डोनेट किए, ऑक्सीजन ने ही डोनेट किया, ठीक है, ऑक्सीजन ही डोनेट कर रहा है अपना एक इलेक्ट्रॉन और फिर उसी से शेयर कर रहा है, तो इस तरह से ये एच थ्री ओ पॉजिटिव जिसमें ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है, तो ये इस तरह से कुछ प्रोसेस होती है, ये याद रख लेना। क्लियर है भाई ये कैसे बना? तो स्ट्रक्चर ये वाला होता है इसका, ये बना कैसे वो मैंने अलग से शो किया आपको, ठीक है, और स्ट्रक्चर अलग होता है, ये स्ट्रक्चर अलग है इसका, ठीक है, यहाँ से नहीं, यहाँ से ऐसे मेंशन करते हैं, यस बेटा, आगे बढ़े। आगे अब आपको ये बताना भी which of the ठीक है okay which of the species which of the hydrated species can exist इनमें से कौन सी चीज़ एग्जिस्ट कर सकती है?
Yes sir.
बताओ जरा। अपनी तरफ़ से गैस मारिए। ये मैं बता चुका हूँ आप लोगों को।
Sir A.
क्या?
Sir D.
बहुत सारे मल्टीपल चॉइस हैं। सिर्फ़ एक आंसर नहीं है, फिर से बता रहा हूँ। मल्टीपल चॉइस है, सिर्फ़ एक आंसर नहीं है। Now you can select it again एक से ज़्यादा आंसर्स हो सकते हैं।
Sir B और D.
Sir A and B.
B और
Sir A B D.
A B D yes
B D.
Sir A और D.
A B D is the right option yes बेटा। ए ये मैंने सारे स्ट्रक्चर आपको बताए थे। बी और डी बस वाटर के अंदर ना H2O के अंदर H जोड़ दो। H positive H3O positive बन जाएगा। हाइड्रोनियम आयन होता है H3O positive ये तो ये रहा बी वाला, है ना? इसके बाद इसमें फिर से वाटर जोड़ दो। H5 बन जाएगा और O2 positive बन जाएगा। फिर से वाटर जोड़ दो H7 बनेगा और O3 positive बन जाएगा O3 positive हाँ है ना? तो ये थ्री वाला भी और और वाटर भी जोड़ सकते हो। क्लियर है? तो ए बी और डी ये राइट ऑप्शंस हैं ए बी एंड डी अब आगे बढ़ते हैं।
Yes sir.
ये क्या राइट नहीं है क्या? ये भी ऐसा ही है, ध्यान दो। वाटर के अंदर अगर OH नेगेटिव को जोड़ देते हो if you are adding water into OH negative ion तो ये क्या बन जाएगा? H3O2 negative जैसा कुछ बनेगा। यस क्लियर है? H3O2 negative जैसा कुछ बनेगा। देखो, ये एरो लग के ही लगेगा। H3O2 negative तो ये स्पीसीज भी एग्जिस्ट कर सकता है। वाटर सिर्फ़ H positive ion को एक्सेप्ट करके H3O positive नहीं बनाता है। OH नेगेटिव आयन को भी एक्सेप्ट करके और इस तरह के स्पीसीज भी बनाता है। That is it कि ये अब आपको अच्छे से याद रखना कि ये ऐसे स्पीसीज भी बनाता है। H3O negative O2 negative भी क्या है? H3O2 negative भी ये भी आपके लिए मतलब ये स्पीसीज भी एग्जिस्ट करता है। That's it clear है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
तो यानी चारों ऑप्शन इसके ठीक है फिर। तो देखो भाई ऑल ऑप्शंस are correct सभी के सभी ऑप्शन सही हैं। और जो लास्ट सी ऑप्शन था जिसको हम नहीं पहचानते थे option C is also correct as can be represented as water plus OH negative ion और वाटर और OH नेगेटिव आयन में बोथ में एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट Arrhenius बेस अब Arrhenius एसिड वाला कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो गया, अब Arrhenius बेस की बात करते हैं। बेस क्या होता है Arrhenius बेस जो OH नेगेटिव आयन डोनेट करे OH नेगेटिव आयन को बोलते हैं हाइड्रोक्साइल आयंस O H negative hydroxyl ion, इसका नाम है भाई, याद रख लेना, रट्टा मारना है इसका नाम, ठीक है। खुद के नाम को जैसे रट्टा लगा रखा है वैसे इसके नाम को भी याद रखना है बस। क्या आप लोगों ने अपना नाम याद किया था क्या? कौन कौन ऐसे हैं जिनको अपना नाम याद रखना पड़ा था या याद किया था किसी ने? है कोई ऐसा हमारे बैच में?
No sir.
कोई ऐसा नहीं, मतलब सबको अपने नाम अपने आप याद हो गए। कैसे याद हो गए? इतनी बार हमारे पेरेंट्स हमें बोलते हैं, पड़ोसी, दोस्त सब हमारा नाम ले लेके हमारे कान खा जाते हैं और हमारे दिमाग में बैठ जाते हैं कि अच्छा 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 ये मेरा नाम है। Practice makes a man perfect. आपको अपना नाम कभी याद नहीं रखना पड़ा, क्यों? क्योंकि आपने प्रैक्टिस ज्यादा कर ली इसलिए याद ही नहीं रखना पड़ा। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही है, प्रैक्टिस इतनी कीजिए कि याद कुछ ना रखना पड़े, अपने आप हो जाए। That is called the practice. इतनी मेहनत होनी चाहिए, इतनी मेहनत होनी चाहिए कि थकना पता कौन थके, देखने वाला थक जाए कि ये कब छोड़ेगा। देखने वाला, करने वाला नहीं। जिस दिन इतनी मेहनत हो जाएगी कि दूसरे लोग ये कहने लगे कि किताब छोड़ दे, आपके मम्मी पापा कहें कि किताब का पीछा छोड़ दे, बाहर निकल यहाँ से, समझ लेना आप हंड्रेड परसेंट कामयाब हो। मेरा एक पुराना स्टूडेंट बताता हूँ आपको मैं, he is now CA, chartered accountant है वो। उसने साइंस ली थी कभी प्लस वन टू के अंदर साइंस, तो साइंस से वो इतना चिपक, दो महीने साइंस ली थी सिर्फ दो महीने, वो साइंस से इतना चिपक गया, सारा दिन काम करता रहता था, सारा दिन लगा रहता था, ठीक है। जो काम नहीं दिया ना मैंने वो भी करके लाता था। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट जिसको बोलते हैं। और मेरे से उसमें डाउट पूछता था, आगे वाला टॉपिक खुद ही पढ़ाता था, खुद ही मेरे से डाउट पूछता था। वो बहुत फास्ट एंड फॉरवर्ड कह सकते हो, उसे बहुत जल्दी चल रहा था वो लड़का, ठीक है। तो उसके पेरेंट्स ने देखा कि ये तो पागल हो रहा है, ये तो किताब ही नहीं छोड़ता, तो उसके पेरेंट्स को पीटने लग गए प्लस वन में, कहते किताब नहीं छोड़ रहे। लास्ट में उसको पीट के उसकी साइंस छुड़वा दी, कहते तू साइंस छोड़ दे वरना पागल हो जाएगा थोड़े दिन में। यानी देखने वाले थक गए कि ये कब उठेगा और कब बाहर जाएगा, वो पढ़ता ही रहता है बस सारा दिन। That is called the hard work. Hard work में जो हार्ड होता है ना, एच ए आर डी, उसका मतलब यही होता है कि सामने वाला थक जाए, आप ना थको। और यहाँ क्या होता है, बस मन भर गया, अभी तो स्कूल से आए हैं, कुछ नहीं करेंगे, सारा दिन तो पढ़ के आए हैं। जब आप थक जाते हो डेफिनेटली आप हार्ड वर्क नहीं कर रहे हो। आपको थकावट महसूस ही नहीं होनी चाहिए, सामने वाला थकावट महसूस करे आपको देख देख के कि अरे ये अब भी पढ़ रहा है, अब भी पढ़ रहा है, अब भी पढ़ रहा है। अगर इतना कर लोगे ना, समझ लेना कामयाब हो बेटा जिंदगी में, कहीं पे भी किसी भी फील्ड में। उस लड़के को बाद में कॉमर्स दिलवा दी, वो कॉमर्स में भी इतना इंटेलिजेंट था, बैठे बैठाए बिना किसी ट्यूशन के चार्टेड अकाउंटेंट बन गया। सोचो कभी ट्यूशन व्यूशन नहीं गया, लोग सीए के लिए कोचिंग लेने जाते हैं, उसने कभी कोचिंग नहीं ली, <laughs> घर बैठ के अपने आप पढ़ता रहता था, पास हो गया। मैंने बोला था उसके पेरेंट्स को, मैंने कहा ये आईआईटी भी क्वालिफाई कर जाएगा, अगर मेडिकल दिलवाते हो तो ये डॉक्टर भी बन जाएगा बड़े आराम से, क्योंकि मेहनत ही इतनी कर रहा है, है ना, इंसान ही है वो भी, आज चार्टेड अकाउंटेंट है।
सोचो, इनकम टैक्स के फॉर्म भरता है वो आजकल, है ना? तो सोचने वाली बात है, तो ये बहुत आसान चीज है। हाइड्रोक्साइल आयन तो ये अब आपको याद हो जाना चाहिए। बी ओ एच, बेस के साथ ओ एच लगा हुआ, नहीं बेस नहीं सॉरी, ये कोई बी है, ए बी सी डी ऐसा कुछ भी, उसके साथ ओ एच नेगेटिव लगा हो तो बी पर पॉजिटिव, ये मेटल के लिए यूज हुआ है। आप ये सिंपली यहाँ एम ओ एच लिखो तो ज्यादा अच्छा है। M stand for metal, O H तो ओ एच ही है, तो डायरेक्टली आप इसे लिख सकते हैं कि एम पॉजिटिव, एम मेटल के लिए यूज होता है और ओ एच नेगेटिव, ठीक है। तो ये एम जो है यहाँ पर आप इसे मेटल लिख सकते हैं, मेटल क्लियर है, ऐसे भी लिख सकते हैं। अब टाइप ऑफ Arrhenius बेस, ये भी वैसा ही है, मोनो एसिडिक या मोनोप्रोटिक बेस बोलते हैं, मोनो एसिडिक या मोनोप्रोटिक। ये प्रोटिक क्यों है, प्रोटोन वर्ड यहाँ क्यों यूज होगा भाई, बेस में प्रोटोन तो नहीं होता, OH नेगेटिव आयन होता है, लेकिन OH नेगेटिव आयन एक प्रोटोन को सेटिस्फाइड कर सकता है, एक प्रोटोन को न्यूट्रल कर सकता है, इसलिए प्रोटिक लगा है, यानी एक H positive ion से S reaction कर सकता है, इसलिए प्रोटिक लगा है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, इसको भी प्रोटिक बोल सकते हैं। मोनो एसिडिक या monoprotic give one OH negative ion. Example NaOH और KOH, simple examples हैं। डाई एसिडिक और diprotic give two OH negative ion, जो दो ion H, OH negative ion. Calcium hydroxide, strontium hydroxide, ये दोनों। एक और इंटरेस्टिंग एग्जांपल बताता हूं, MgOH twice, magnesium hydroxide, इसका नाम होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, याद है किसी को? एसिडिटी होने पर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की टैबलेट्स आती होती हैं, वो खा सकते हो,
Yes sir.
है ना। वो पहले आती होती थी, खैर आजकल उनकी जरूरत नहीं है, उससे अच्छे टॉनिक आ चुके हैं बाजार में, ठीक है। तो ये कोई ज्यादा इफेक्ट भी नहीं करती थी, बट शुरू में ये यूज होती थी, शुरू शुरू में जब साइंस डेवलप हुई थी। ट्राई एसिडिक ट्राई प्रोटिक, इसमें क्या होगा भाई, तीन OH नेगेटिव आयन जो है इसके अंदर आएंगे, that's it. जो तीन OH नेगेटिव आयन छोड़े तो कौन है, aluminium hydroxide, chromium hydroxide, hydroxide, hydroxide ion जो है वो हाइड्रोक्साइड के लिए यूज होता है, तीन हाइड्रोक्साइड आयन होंगे उसमें, तो ये उसका आंसर होगा। यस गाइस, समझ में आ गया बेटा सबको? ये सारे एग्जाम्पल जरूर याद होने चाहिए,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। Okay बेटा, आगे बढ़ते हैं। लिमिटेशन, लिमिटेशन ना एग्जाम्स में बहुत आती होती हैं, ये याद रख लेना। एक लिमिटेशन तो मैंने पीछे बताई थी, याद है? वो पीछे उसको लिमिटेशन कर दिया था, ठीक है, जो उन्होंने ऐसी आर्नियस थ्योरी कर रखा था समथिंग, वो लिमिटेशन में। अब देखो एक लिमिटेशन तो इसकी ये है कि ये एक्वस, पानी वाले एक्वस सॉल्यूशंस पर ही अप्लाई होता है, limited to aqueous solutions only. दूसरी लिमिटेशन क्या है, एग्जाम्पल अमोनिया, ये बेसिक नेचर को एक्सप्लेन नहीं कर पाता, एसिडिक नेचर भी नहीं एक्सप्लेन कर पाता। CO2 क्या है? एसिड है। ये पीछे लिमिटेशन लिखवाई थी मैंने। CO2 acid है, अमोनिया क्या है? बेस है। बट हमारा ब्रोंस्टेड एसिड तो इसको Arrhenius सॉरी Arrhenius थ्योरी तो इसको एक्सप्लेन ही नहीं कर पाती, है ना? इन दोनों के बारे में नहीं बताती। किसके बारे में बताती? जो H positive है OH नेगेटिव आयन रखते हैं, सिर्फ़ उसी को एक्सप्लेन कर सकती है ये। यस गॉट this guys ये समझ में आ गया बेटा सबको?
Yes sir.
Yes sir.
Limitation paper में आती होती है, बोर्ड एग्ज़ाम्स में या नॉर्मल आपके स्कूल के एग्ज़ाम्स में। थ्योरी तो आनी ही आनी चाहिए, वो भी इंपॉर्टेंट है, प्लस लिमिटेशन, दोनों चीज़ें पेपर में आती हैं, ठीक है? आगे बढ़ते हैं बेटा। ब्रोंस्टेड लोरी कॉन्सेप्ट, अब देखो Arrhenius कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हुआ है, लेकिन Arrhenius कॉन्सेप्ट एक लाइन में बताना हो तो H positive ion donate करने वाला और OH नेगेटिव आयन डोनेट करने वाला एसिड एंड बेस होता है रिस्पेक्टिवली, ठीक है? वो मैं आपको सबसे शुरू में लिखवा चुका हूँ, पिछले लेक्चर में भी सबसे लास्ट स्लाइड उसी की थी। अब ब्रोंस्टेड क्या होता है? H positive ion donate करने वाला, बिल्कुल सही है, ठीक है। Species which can donate H positive ion, जो H positive ion को डोनेट कर सके वो होता है क्या? ब्रोंस्टेड लोरी, ब्रोंस्टेड एसिड, ठीक है। एग्जांपल देखो अब इसने क्या लिखा है, मैं यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ एच सी एल, ठीक है, सिंपल एग्जांपल लेते हैं यहाँ पे। अगर मैं यहाँ एग्जांपल ले रहा हूँ एच सी एल, ठीक है, प्लस बी लिखा इसने, बी को मैं अमोनिया लिख देता हूँ, एन एच थ्री, एरो लगा दिया, ठीक है, मैं मेरी तरफ़ से एग्जांपल बना के बता रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या होगा, बी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, एन एच फोर पॉजिटिव बनता है, N H four positive, nitrogen पर पॉजिटिव। अब एक एच आप बाहर निकाल लो, इसे आप ऐसे लिख सकते थे, इसको ऐसे लिख सकते हो, देखो दोबारा लिख देखो, एच उसकी फॉर्म में जैसे उसने लिखा एन एच थ्री, यहाँ पे पॉजिटिव आ गया, एक एच और जुड़ गया इसके साथ, ठीक है। तो ये एन एच फोर है, एक्चुअल में ये एन एच फोर पॉजिटिव है, N H four positive, but उसने जैसे लिखा है उसके हिसाब से ये ऐसा होगा। यस, क्लियर है ना बेटा? अब प्लस में क्या आएगा, एक्स नेगेटिव, तो क्लोरीन नेगेटिव ऐसी सॉल्यूशन में घूमता रहेगा। तो ये इसका एग्जांपल है भाई, समझ में आया सभी को? यस और not, please tell me guys.
Yes sir.
तो यहाँ हो क्या रहा है, एच पॉजिटिव आयन को जो डोनेट करता है वो एसिड है, तो कौन है एसिड भाई, बताना जरा मेरे को कौन एसिड है? HCl is the acid. और बेस कौन है जो H positive ion को एक्सेप्ट करता है? Ammonia is the base, that's it, simple. आगे बढ़ते हैं, ब्रोंस्टेड बेस क्या होता है? वैसे तो हम वहाँ पे कर चुके हैं ब्रोंस्टेड बेस, बट उसी रिएक्शन को मैं यहाँ दोबारा लिख दूँगा, है ना। Ammonia H positive ion accept कर रहा है, तो H positive ion accept करने वाला, इसने आधी अधूरी रिएक्शन लिखी है यहाँ पे देखो, और ये NH4 बन गया, है ना, पीछे वाली रिएक्शन है वही है, ammonia HCl, Cl negative नहीं लगाया बस, बाकी सेम लिखा है। तो आप ऐसा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट हम इसको थोड़ा अपने तरीके से करेंगे, है ना। तो देखो क्या होगा, या HCl लगा दिया मैंने, प्लस अमोनिया लगा दिया, ठीक है, और ये बनेगा H NH4 positive, H positive accept कर लिया अमोनिया ने, प्लस Cl negative, है ना। तो ये क्या हुआ, ये यहाँ पर बेस है। क्यों है बेस? क्योंकि ये H positive ion accept कर रहा है, बस यही चीज है। ये वाली रिएक्शन आप ऐसे लिख सकते हो। इसने बस क्लोरीन नेगेटिव आयन और यहाँ क्लोरीन नेगेटिव नहीं दिखाया, H positive directly दिखा दिया। तो species H X plus B, मैंने ये वाली रिएक्शन लिखी है एक्चुअल में, अगर सही देखो तो इसी को मेंशन करते हैं हम, है ना। एच एक्स प्लस बी वाली रिएक्शन ही मैंने यहाँ नीचे लिखी है, एच एक्स प्लस बी वाली रिएक्शन ही यहाँ पे नीचे लिखी है, एच एक्स प्लस बी। अब ये एच बी पॉजिटिव बन गया था, एच उसने और एक्स नेगेटिव यहाँ अलग हो गया, ठीक है। Here B is the B accept H positive ion, so Bronsted base है। बी यहाँ पर एच पॉजिटिव आयन एक्सेप्ट कर रहा है तो ब्रोंस्टेड बेस है। वहां पर कौन कर रहा था भाई, स्पीसीज विच डोनेट, और यहाँ here H X donate H positive ion, so Bronsted acid. Yes बेटा, क्लियर है सभी को? क्लियर है एग्जांपल सबको?
Yes sir.
Conjugate acid और कंजुगेट बेस। अब भाई कंजुगेट एसिड और कंजुगेट बेस की कहानी आती है, तो देखो जरा बहुत ध्यान से करना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये लेसन का, ये भी, ये सारा थ्योरेटिकल आज लेक्चर और बड़ा इंपॉर्टेंट है कंजुगेट एसिड और कंजुगेट बेस, ठीक है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो कंजुगेट एसिड और कंजुगेट बेस देखिए क्या, स्पीसीज फॉर्म्ड बाय the, ये इतना सा रट्टा मारना बस। <clears throat> Gain of a proton by a base, base क्या करेगा? प्रोटॉन को तो एक्सेप्ट करेगा, एसिड का H positive ion तो एक्सेप्ट करेगा, तो H positive ion को एक्सेप्ट करने वाला कौन? बेस। जो बेस H positive ion को एक्सेप्ट करता है कॉल्ड कंजुगेट एसिड, उसको कंजुगेट एसिड कहते हैं। उल्टा is called conjugate acid of that base, उस बेस का कंजुगेट एसिड कहते हैं, ठीक है। तो gain of proton by a base conjugate acid होता है। कंजुगेट एसिड में याद रखना, वर्ड याद रखना, कंजुगेट एसिड मतलब बेस का कंजुगेट एसिड, ठीक है, उल्टा होगा, बेस का कंजुगेट एसिड। तो यानी gain of proton by a base, जो बेस गेन करता है प्रोटॉन को उसको हम कंजुगेट एसिड बोलेंगे, is called conjugate acid. Example ammonia, if we, uh, this this this, यहाँ इन्होंने एग्जांपल दे रखा है, if we add proton, तो यहाँ मैं इसको ध्यान से लिखने, लिख रहा हूं इसी इक्वेशन को, NH3 plus H positive ion, एक प्रोटॉन ऐड कर दिया, NH4 positive बन गया। अब बताइए base gain of proton by a base, तो ये है बेस, ये बेस है, H positive ion gain कर रहा है तो gain of proton is called conjugate acid. तो ये क्या हो गया? ये कंजुगेट एसिड हो गया। हाँ भाई, समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
जिसने H positive ion ले लिया ना, एसिड का H positive ion जिसके पास जाता है वो कंजुगेट एसिड है। एसिड का H positive ion जिसके पास जाता है वो कंजुगेट एसिड है। एसिड का H positive ion जिसके पास जाएगा वो कंजुगेट एसिड है। या फिर ये वाली ऊपर वाली स्टोरी भी याद कर सकते हो। बेस, कंजुगेट बेस देखो अब, species formed by the loss of proton, जिसने H positive ion छोड़ दिया, जिस एसिड में से H positive ion चला गया वो है कंजुगेट बेस, ठीक है, is called conjugate base of that acid. जिस एसिड में से H positive ion, जिसने H positive ion ले लिया वो कंजुगेट एसिड है, जिसने H positive ion donate कर दिया वो कंजुगेट बेस है। हाँ भाई, ये बात समझ में आई? H positive ion donate करने वाला क्या होता है? सिंपल बताओ, H positive ion donate करने वाला क्या होता है? एसिड, सही है।
Yes sir.
H Positive, अब देखो H positive ion को गेन करने वाला क्या होता है?
Yes sir. Base.
कंजु, conjugate acid, conjugate, conjugate acid, वो बेस होगा लेकिन वो कंजुगेट एसिड हो जाएगा, मतलब उस बेस को ही कंजुगेट एसिड बोल दिया। H positive ion, यहाँ देखो H positive ion gain जो करता है proton of, gain of a proton by base, तो जो H positive ion को गेन करता है वो कंजुगेट बेस होता है। तो यहाँ पर H positive ion को जिसने गेन किया है देखो ये कंजुगेट बेस बन गया, तो कंजुगेट एसिड बन गया, सॉरी कंजुगेट एसिड होता है वो बेस नहीं, ठीक है, तो वो कंजुगेट एसिड बन गया। क्लियर है भाई? उल्टा हो रहा है, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए हो गया ना। नीचे एक, एक और एग्जांपल देखते हैं, सी एच थ्री, अगर एग्जांपल याद रखोगे बहुत आसानी से तो याद रहेगा। ये एसिड है, इस बात में किसी को कोई डाउट नहीं है ना, ऑर्गेनिक एसिड है ये। तो इसने क्या किया, इस महाराज ने अपना H positive ion donate कर दिया, plus H positive ion donate कर दिया। तो जिसने डोनेट किया H positive ion वो एसिड होता है, बिल्कुल सही बात है कि नहीं है?
Yes sir.
तो डोनेट करने के बाद वो क्या बचा, वो कंजुगेट बेस बन गया, बस इतनी बात है, ये कंजुगेट बेस हो गया। यस बेटा, समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
Acid जो H positive ion donate कर सकता है उसको कह दो कि ठीक है भाई तू जा, तू डोनेट कर दे, और उसने कर दिया डोनेट, तो अब उसको एसिड नहीं कहेंगे, उसको कंजुगेट बेस कहेंगे। उल्टा हो गया वो, कंजुगेट बेस, एसिड से कंजुगेट बेस बनता है, बेस से कंजुगेट एसिड बनता है। अभी क्लियर हुआ कुछ?
Yes sir.
बस फिर यही करना था अपने को, और कोई चक्कर ही नहीं है। सब में प्रोटॉन का ही हेर फेर होता है, ये भी याद रख लेना। और ये सब कहाँ से आया? ब्रोंस्टेड लोरी ने ही बोला था कि H पॉजिटिव आयन डोनेट करने वाला एसिड होता है और H positive ion accept करने वाला बेस होता है। ठीक है, तो जो H positive ion accept करे वो बेस होगा, जो डोनेट करे वो एसिड होगा। ये ब्रोंस्टेड से समझ में आया। अब जो acid H positive ion donate कर देता है तो डोनेट के बाद जो बचता है वो कंजुगेट बेस बचता है, और जो H positive ion accept कर लेता है जो भी स्पीसीज, तो उसके बाद में वो जो बचता है तो बेस ही करेगा। तो बेस में जब H positive ion जुड़ जाता है तो उसको कंजुगेट एसिड बोलते हैं। एसिड में से H positive ion निकाल दो, कंजुगेट बेस बन गया। बेस के अंदर H positive ion जोड़ दो, कंजुगेट एसिड बन गया। ठीक है, यहाँ अगर आप ध्यान दो कि बेस ये था, H positive ion जोड़ दिया, कंजुगेट एसिड बना। एसिड ये था नीचे वाला, H positive ion donate कर दिया, बाहर निकाल दिया, कंजुगेट बेस बच गया। क्लियर है सबको? ये डेफिनेशन सबको क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए और ये एग्जांपल भी क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। पूरी क्लास से मैं अगली क्लास में पूछने वाला हूँ कंजुगेट एसिड और कंजुगेट बेस की डेफिनेशन। अभी याद कर लो, इतना सा इतना सा टॉपिक है और उसको अगर दो दिन भी याद नहीं रख पाते तो सोच लेना फिर, समझ रहे हो ना? मतलब आपने दोबारा किताब खोल के देखी ही नहीं, इसका मतलब यही है। कोई आप लोगों में से मेल ब्रेन नहीं है, किसी का दिमाग खराब नहीं है, कोई भी मंद बुद्धि भी नहीं है, सबका दिमाग एक जैसा है। उनका फेवरेट चीज होनी चाहिए, उनको सबको पता है। किसी को नॉलेज होगी बाइकों की, यहाँ हमारी टीम में जितने बंदे बैठे हैं ना आज क्लास में, कई होंगे बाइकों के शौकीन, फुल ऑन बाइक, अरे इतना सीसी इंजन है, इतनी पावर, हॉर्स पावर, फलाना धिमकड़ा, पता नहीं क्या क्या बताएँगे, मुझे भी नहीं पता। कुछ लोग फोनों के होंगे तगड़े वाले शौकीन, अरे तेरे को पता वो वाला नया फोन आया, उसका इतना मेगापिक्सल कैमरा, इतना स्नैपड्रैगन फलाना धिमकड़ा है उसमें, है ना, <laughs> इतनी रैम है, ये है वो है, इतना मैं ये पता नहीं क्या क्या, कई लोगों को उसकी बड़ी नॉलेज होएगी। तो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से सबको अपने अपने तरीके की नॉलेज है। कईयों को चुगली चट्टा करने में बड़ा मजा आता है, पता है ना, चुगली चट्टा, एक दूसरे से चुगलियाँ करते रहते हैं, फलाना ये धिमकड़ा ये, सबको माया, उनका पेट वरना दुखता है, पता है, अगर किसी को ना बात बताएँ तो, अरे किसको बतानी, किसको बताऊँ, किसको बताऊँ, उसको उसमें मजा आता है, बातें बड़ी याद रहती हैं उनको, है ना। मेरा ना चाचा का लड़का था, हम्म क्या बात है नैना, ऐसा करती है बेटा।
Yes sir.
<laughs>
सर ऐसा करते हैं बच्चे।
हाँ बिल्कुल। तो मेरा ना चाचा का लड़का था, एग्जाम्पल बताता हूँ आपको। वो क्या करता था पता है, उस पढ़ाई लिखाई में उसको कम इंटरेस्ट था, ठीक है, लेकिन अगर कोई हमारे घर में आ जाए और वो किसी के बारे में, मान लो मैं घर पर नहीं हूँ तो मेरे बारे में कोई पूछ के गया, वो बंदे को ना याद रहती थी, मेरे आते ही फटक से बताएगा कि फलाना आया था आपको पूछ रहा था। इवन मुझे याद नहीं रहती थी कि कोई किसी को पूछ के गया था, दो दिन बाद याद आए शायद।
लेकिन उसको बड़ा याद रहता था। मैंने कहा देखो इसका दिमाग तो कम नहीं है, he knows everything, उसको याद रहता है, लेकिन पॉइंट वाली चीजें याद रहती हैं, जो उसको याद रखनी है वो वाली चीजें याद रहती हैं, बाकी चीजें याद नहीं रखता वो। तो जिसका जो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट होता है उस हिसाब से वो चीजें उसको याद रहने लग जाती हैं। अब आपको लगेगा सर मेरा पॉइंट मेरा पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट तो फोन में है, मुझे फोन ज्यादा याद रहते हैं। पढ़ाई पे थोड़ा सा ध्यान दो, इसकी कोशिश करो, इसके अंदर इंटरेस्ट बनाओ। इंटरेस्ट ना, आपको एक इंटरेस्टिंग एग्जांपल देता हूं कि इंटरेस्ट जो चॉइस है वो बनाने से नहीं बनती है, वो उम्र के हिसाब से बदलती है। कैसे? आप लोगों को आजकल के गाने पसंद होंगे, है ना, वो होता है ना पैसा पैसा करती है क्यों पैसे पे तू मरती है, इस तरह के गाने पसंद होंगे, है ना। और जो पुराने आपके पेरेंट्स हैं, है ना, उन लोगों को कौन से पसंद होंगे वो गाने? वो पुराने रफी वाले, मोहम्मद रफी लाइक that वैसे गाने, किशोरदा वाले गाने, है ना। मेरे सामने वाली खिड़की में कोई चांद का टुकड़ा बैठा है, रहता है, सॉरी, <laughs> है ना, मुझे गाने नहीं आते हैं, कम आते हैं, तो उनको वो याद होंगे, है ना। ओल्ड is gold ही आपको लगता है बेटा रोहित। 20 साल बाद, आज से 20 साल बाद आप लोगों का गाना सुनने का इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। क्यों? अभी एज है, हार्मोन्स चेंज हो रहे हैं बॉडी के, एज के अंदर आपका मन करता है कि गाने सुनो। 20 साल बाद इतनी टेंशन हो जाएंगी, जॉब पे जाना, ये करना, वो करना, ठीक है, हम हमारे जैसे हैं, हम लोग टेंशनों में रहते हैं, बच्चों को पढ़ाना, लेक्चर तैयार करना, ये चीज है, वो चीज है, पता नहीं क्या क्या, किसी को कोई चीज नहीं पसंद आ रही है, किसी बच्चे को ये करना, वो करना, बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं। वैसे ही आपके पेरेंट्स को बहुत सारी टेंशन है, बच्चों की टेंशन, पढ़ाई की टेंशन, कमाई की टेंशन, है ना, तो सब तरह की टेंशनें घेर लेती हैं, गाने वाने सुनने का टाइम नहीं मिलता, और गाने सुनेंगे तब भी बोर फील करते हैं कि छोड़ो यार दिमाग खराब हो रहा है, बंद कर दे इसको, न्यूज चैनल सुनेंगे फिर वो। आप लोग न्यूज चैनल नहीं सुनते होंगे, पेरेंट्स न्यूज न्यूज चैनल सुनते होंगे। उम्र के साथ उनका इंटरेस्ट बदल गया, बट अगर उनको वही मेरे सामने वाली खिड़की में चांद का टुकड़ा रहता है वो वाला गाना लगेगा ना, तो उनको याद आएगा, उनका माइंड उसको रिवाइज कर रहा है, तो दिल को अच्छा लगेगा, they feel good. अरे हाँ, हमारे टाइम में होते थे गाने, आजकल के गाने तो बकवास गाने हैं, दे दनादन फलाना धिमकड़ा। उनको आजकल के गाने बकवास इसलिए लगते हैं क्योंकि उन्होंने कभी सुने ही नहीं, क्योंकि उनका मन ही नहीं करता। लेकिन जो गाने याद है पहले से, उसको वो रिवाइज करके बहुत खुश होते हैं कि यार हम उस टाइम खुश हुआ करते थे जब ये गाने हुआ करते थे। आजकल हम खुश नहीं है, हमें टेंशन है, आजकल के गाने भी खराब हैं। आप लोगों को भी 20 साल बाद सेम फीलिंग होने वाली है, सेम फीलिंग। तो इसका मतलब क्या है, गाने जो होते हैं ना, वो इंटरेस्ट जो होता है वो उम्र के साथ बदल जाता है। इस चीज को आप लोग कह दोगे generation gap, that's not the generation gap, that's the point of interest age के साथ में बदल जाते हैं। इसलिए आपको अपने मदर फादर वाली बात जमती नहीं है। आप वो लोग टीवी देख रहे हैं न्यूज चैनल, और आप लोग टीवी देख रहे हो सॉन्ग, दोनों के सोचने के तरीके में फर्क हो गया क्योंकि दोनों का जनरेशन में गैप नहीं है, उम्र में फासला है, और उस उम्र के फासले में चीजों का इंटरेस्ट बदल जाता है। यहां से क्या चीज प्रूव होती है, इंटरेस्ट जो है वो उम्र के साथ बदल जाता है।
तो क्या वो बनाया जा सकता है? यस it can be. अगर सोनू निगम सोनू निगम 45 ईयर का बंदा है और वो चार साल की उम्र में गाने लग गया था 41 ईयर की एज हो गई है उसको गाने गाते को, उसका इंटरेस्ट क्यों नहीं बदला भाई? That is the question. क्योंकि उसने बदलने नहीं दिया। वो पहले बच्चा था तब अलग तरह के गाने गाता था, बड़ा हुआ तो अलग तरह के गाने गाने लगा, और आज ज्यादा बड़ा हो गया तो 20 साल के बच्चों को जो गाने पसंद आते हैं वो गाने वो गाता है। How it is possible? क्योंकि उसने अपना इंटरेस्ट बदलने नहीं दिया। If you can try, अगर आप ट्राई करें, if you try then definitely you can also make your interest, you can also live your interest. आप अपने इंटरेस्ट बना भी सकते हैं और उसे जिंदा भी रख सकते हैं। और दुनिया में सबसे अच्छा काम जो है इंटरेस्ट वाला वो है पढ़ना। अगर आप पढ़ाई को जिंदा रखे रखें और पढ़ाई में अपना हमेशा इंटरेस्ट रखें, डेफिनेटली जिंदगी में हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाएँगे। समझ में आई बेटा? तो अगर आपको लगता है कि आपको पढ़ाई पसंद नहीं है, सिर्फ ये पसंद है या वो पसंद है या घूमना फिरना पसंद है, तो पसंद बदली जा सकती है। पसंद को प्रिटेंड किया जा सकता है, पर पसंद को वहां पर रोक के रखा जा सकता है। चॉइस हमारी होती है, फैसला हमारा है, बस हम सोचते नहीं है, फ्लो के साथ बहते रहते हैं। तो फ्लो के अपोजिट तो चलना पड़ेगा कुछ चीजों के लिए। तो थोड़े दिन में पढ़ाई का इंटरेस्ट बन जाता है। तीन महीने लगातार हर रोज चार घंटे अपने आप को दीजिए, खुद को, स्कूल, ट्यूशन, लाइव क्लासेस, इन सब के अलावा चार घंटे घर पे बैठना है, दिल लगा के पढ़ना है। कोई एक सब्जेक्ट पढ़ लो, दो पढ़ लो, तीन पढ़ लो, तीनों एक एक घंटा, डेढ़ डेढ़ घंटा पढ़ लो, that's it. हर रोज अगर आप ये चार चार घंटे हर रोज चार महीने कर पाए, फिर आपको पढ़ाई की आदत लग जाएगी, इंटरेस्ट बन जाएगा, that's it. समझ गए इंटरेस्ट कैसे बनाना ये भी बता चुका हूं, लेकिन पहले चार महीने तो आपको तकलीफ होने वाली है, उसके बाद में कोई तकलीफ नहीं होने वाली। तो चलिए अभी अब आगे बढ़ते हैं। कंजुगेट एसिड और कंजुगेट बेस, ये मुझे पता, आप लोगों को पता होना चाहिए। एसिड जो H positive ion donate करने के बाद बच जाता है तो वो कंजुगेट बेस बच जाता है। एसिड में से H positive ion निकाल दो, कंजुगेट बेस बन गया। और एसिड का H positive ion किसी जिसके साथ जुड़ेगा, जिस बेस के साथ जुड़ेगा, वो कंजुगेट एसिड बन जाएगा। That's it, simple और साफ, सीधा आपकी स्क्रीन पर ये रहा, है ना। अमिताभ बच्चन भी ऐसे बोलता है। Strength of acid and base, तो एसिड और बेस की स्ट्रेंथ की बात करते हैं भैया। एसिड बेस की स्ट्रेंथ क्या होती है? मैं एक एग्जांपल लिखता हूं आपकी स्क्रीन के सामने। H three P O four, अभी अभी इसका जिक्र आया था, ये three H positive ion donate करता है। यस गाइज, पता है सबको? PO4 पर Three negative, PO4 पर थ्री नेगेटिव है।
Yes sir.
एक है नॉर्मल HNO3 ले लेते हैं, चलो HNO3, ये सिर्फ एक H positive ion donate करता है। बताइए दोनों में से स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है और वीक एसिड कौन सा है?
So strong H three P O four होगा और वीक एच एन ओ three होगा।
किस बेस पर बताया कि इसने तीन एच पॉजिटिव आयन छोड़ दिए और उसने सिर्फ़ एक छोड़ा ऐसा? ये हाँ ये धोखा है, बहुत बड़ा धोखा।
इससे जैसे ज्यादा हाइड्रोजन दिया है उसने कम।
वो दिखाई दे रहा है कि वो तीन छोड़ सकता है, लेकिन उसमें कुछ छुपी हुई शर्तें हैं, वो आपको दिखाई नहीं दे रहा। वो रिवर्सिबल रिएक्शन होती है पहली बात, मतलब वो वापस भी चिपका लेता है, छोड़ देगा वापस चिपका लेगा। ये सिर्फ़ एक ही डायरेक्शन में जाती है। इसकी अल्फ़ा की वैल्यू है one, hundred percent dissociation, backward reaction नहीं आएगी, ये दोबारा बैक में नहीं जाएगा, टूट गया तो टूट गया, है ना। अमिताभ बच्चन की एक बहुत अच्छी कहा, अमिताभ बच्चन के फादर की, अभी अमिताभ बच्चन का फादर कौन था, याद है किसी को? अमिताभ बच्चन का फादर नाम तो था उसका, अभी हरिवंश राय बच्चन, यस हरिवंश राय बच्चन। हाँ भाई सुना है किसी ने नाम? एक कविता आती थी हमारे टेंथ में जब हम पढ़ते थे, हरिवंश हरिवंश राय बच्चन, हाँ आप लोगों ने भी कविता सुनी होगी शायद वो, अगर आपके सिलेबस में थी तो, हमारे तो थी, है ना।
यस सर था। Yes, sir.
जो टूट गया वो टूट गया, अंबर के आनंद को देखो कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे छूटे, जो छूट गए फिर कहाँ मिले, पर बोलो टूटे तारों पर कब अंबर शोक मनाता है, जो बीत गई सो बात गई। मदिरालय के आँगन को देखो कितने इसके प्याले हिल जाते हैं, गिर मिट्टी में मिल जाते हैं, पर जो पर बोलो टूटे प्यालों पर कब मदिरालय शोक मनाता है, जो बीत गई सो बात गई। ऐसा बोला है, बोला है हरिवंश राय बच्चन में, ठीक है। ये जो alpha equal one H N O three है ना, ये हरिवंश राय बच्चन का भाई है। ये कहता है जो बीत गई सो बात गई, जो छोड़ गया सो छोड़ गया, अपने को अफसोस नहीं करने का, उसको वापस आने ही नहीं देने का कि तू अब आके दिखा, तू चला तो गया पर मैं तेरे को आने नहीं दूंगा। समझ गए? ये बात क्लियर हुई सबको?
Yes sir.
तो यहां पर यही होता है कि NO3 छोड़ को छोड़ने के बाद NO3 अकड़ जाता है, कहता ले भाई जो करना है कर ले, अब तू अंदर आ नहीं सकता, तू पहले तो छोड़ गया, तेरी मर्जी से जाने का रास्ता तो है, पर फिर वापस आने का यहाँ रास्ता नहीं है, ठीक है। बंदे में गट्स थे, सीधी सी बात है ना, कि जा तो तू अपनी मर्जी से सकता है, पर भाई एक बार जाने के बाद आने नहीं दूंगा, है ना। एक डायलॉग है फेमस, मैं तेनू जानदा ता नहीं पर मैं तेनू जान नहीं देना। वो ऊपर वाले के लिए, नीचे वाले के लिए नहीं है। ये एनओ, NO3 क्या कहता है कि मैं तुझे आने ही नहीं दूंगा वापस, ठीक है। तो अब H positive क्या करेगा, अब मुझे ये बताओ, जब NO3 उसको जोड़ने के लिए तैयार नहीं है तो H positive क्या करेगा? वो कोई दूसरा घर ढूंढेगा, क्योंकि ये एक्साइटेड है, ठंड में मर जाएगा वरना। सोचो H, HNO3 में NO3 ने इसको घर से बाहर निकाल दिया, H positive ion को, अब ये ठंड में मर जाएगा।
तो ये क्या करेगा, दूसरा घर ढूंढेगा और स्ट्रोंगली ढूंढेगा, पूरे एफर्ट करेगा, दोस्त का घर जो भी नोन है, रिलेटिव है, सबको फोन मिलाएगा, मेरे को हमारे घर से बाहर निकाल दिया मम्मी पापा ने, बचाओ मुझे। और मम्मी पापा को कॉल आ रहे हैं कि यार उसको वापस बुला ले, कि नहीं नहीं मरने दे इसको, ज्यादा अकड़ रहा था, निकल गया तो निकल गया। तो ये जो है, ये जो है, ये है एच एन ओ, ये एच एन ओ थ्री के केस में। एक मिनट बेटा, तो भी देखो यहाँ पर अब क्या होता है, तो ये जो एच एन ओ थ्री जो छोड़ गया, इसका मतलब एच एन ओ थ्री जो है ना, N O three negative ion, ये स्टेबल आयन है, मतलब ये नेगेटिव अकेला रह सकता है, स्टेबल, ठीक है बेटा। और ऊपर वाले केस में P O four three negative जो है ये अनस्टेबल है, अनस्टेबल, ये बेचारा अकेला नहीं रह सकता। तो ये क्या करता है, ये रबड़ की तरह, इलास्टिक बैंड की तरह तीन तीनों हाइड्रोजन को जोड़ के रखता है, इलास्टिक बैंड की तरह, ठीक है, तीनों हाइड्रोजन से जुड़े हुए हैं। तो ये थोड़ा सा भी हाइड्रोजन तीनों दूर जाते हैं ना, तीन हाइड्रोजन दूर चले गए, हमें लगा कि अलग हो गए, उसके खलबली मच जाती है और वापस जुड़ जाता है उनसे, फिर से अलग गए, फिर से वापस जुड़ जाता है। मतलब दूसरे किसी को रिएक्शन करने से पहले ये खुद रिएक्शन उससे कर लेता है और फिर से जुड़ जाता है, इसलिए ये वीक एसिड है। समझ में आया बेटा अंकित बेटा, वीक एसिड क्यों है H three P O four,
Yes sir.
है ना? क्योंकि ये उसे दूर नहीं जाने देता। कैसे पता लगा? एक्सपेरिमेंट से। तो शक्ल देख के नहीं बता सकते, मैंने भी रट्टा मार रखा, मुझे कोई ऊपर से पता नहीं लगा, ठीक है। तो आप लोगों ने रट्टा नहीं लगाया इसलिए आपको नहीं पता है, मुझे पता है क्योंकि मैंने रट्टा लगा रखा है, याद कर रखा है, I have memorise this, है ना। तो बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ती हैं। तो यहाँ क्या हुआ, PO4 जो है वो स्टेबल है, स्टेबल नहीं है, इसलिए वो H positive ion को नहीं छोड़ता, छोड़ भी देता तो वापस ले लेता, भले ही तीन H positive ion छोड़ रहा है लेकिन फिर भी वापस चिपका लेता। और जो HNO3 है उसमें NO3 negative जो है वो बहुत स्ट्रोंगली स्टेबल है, इसलिए वो H positive ion को डोनेट करने के बाद वापस आने ही नहीं देता, कहता तू अब आके दिखा, हमने भी दरवाजा बंद लगा लिया, कुंडी अंदर से भी है बाहर से भी है, तू बाहर से लगा गया था हमने अंदर से लगा ली, जा भाई।
क्लियर है? तो ऐसा होता है। That is why यानी एक तो रीजन हो गया कि एक्सपेरिमेंटली जिसका नेगेटिव आयन स्टेबल है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है। नेगेटिव आयन स्टेबल है ना तो H positive ion को छोड़ने के बाद वो जोड़ेगा नहीं, वो स्ट्रॉन्ग एसिड है। पहला रीजन समझ में आ गया होगा सबको?
Yes sir.
दूसरा ठीक है, ओके बेटा, दूसरा रीजन सुनिए।
Yes sir.
अल्फ़ा की वैल्यू जिसकी वन है, वो गिवन देगा कुछ ना कुछ। अल्फ़ा की वैल्यू वन मतलब हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट हो गया, अलग हो गया, अब वो जुड़ भी नहीं रहा, वापस नहीं आ रहा ना। वही सेम बात है, लेकिन अल्फ़ा जिसका वन हो, डायरेक्ट अल्फ़ा की वैल्यू वन देख के भी आप बता सकते हैं हंड्रेड, यानी जिसका अल्फ़ा ज़्यादा है, अल्फ़ा को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो परसेंटेज आ जाएगा, जिसका डिसोसिएशन का परसेंटेज ज़्यादा है वो दूसरे के मुकाबले स्ट्रोंग है। अगर दो का आपको अल्फ़ा दे दिया जाए, दोनों का परसेंटेज निकालो, जो ज़्यादा डिसोसिएशन जिसका स्ट्रोंग है वो डिसोसिएशन ज़्यादा है वो ज़्यादा स्ट्रोंग है। That's it. Yes, clear है बेटा?
Yes sir.
तो ये दोनों चीज़ें आप, ये दोनों चीज़ें आपको गिवन होंगी तभी आप बता पाएँगे, ठीक है, डेफिनेट सी बात है।
Yes sir.
बट आप रीजन बता सकते हैं कि कोई, मैं बोलूं कि ये स्ट्रॉन्ग है एसिड है, ये वीक एसिड है, तो अब आप रीजन बता दो भाई इसका अल्फा की वैल्यू ज़्यादा होगी, इसके अल्फा की वैल्यू कम होगी, वीक वाले की कम वैल्यू, स्ट्रॉन्ग वाले की ज़्यादा अल्फा की वैल्यू, या फिर उसका नेगेटिव आयन ज़्यादा स्टेबल है और दूसरे वाले का नेगेटिव आयन कम स्टेबल है। जिसका नेगेटिव आयन ज़्यादा स्टेबल है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है, क्योंकि एच पॉजिटिव आयन अब दूसरे को ढूंढेगा, स्ट्रॉन्गली दूसरे को ढूंढेगा और दूसरे से फटाफट रिएक्शन कर लेगा। That is it. ठीक है बेटा, तो ये दो रीजन होते हैं एसिड के एच पॉजिटिव उसके स्ट्रॉन्ग होने के। अब यहाँ पर ना हम कंजुगेट एसिड से इसको रिलेट करने की कोशिश करेंगे, तो वो क्या कहता है, acidic strength, if acidic strength, strength जो है, मान लो हमारे पास दो एसिड है, H A one H A two, तो एच ए वन ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये उसने खुद बताया है, तो ये उसने गिवन दिया है, तो मैं इसको यहाँ स्ट्रॉन्ग लिख रहा हूँ। अब देखो मैंने इसको यहाँ स्ट्रॉन्ग लिख दिया, ठीक है, और एक उसने और लाइन दी है, वो तीसरी बात ये भी आपको याद रखना, stronger the acid consist of weaker its, जो एसिड स्ट्रॉन्ग होता है, stronger the acid consist of weaker of its conjugate base, उसका कंजुगेट बेस वीक होता है, एंड वीकर द एसिड, और अगर कोई एसिड वीक होता है तो उसका स्ट्रॉन्गर इट्स कंजुगेट बेस, उसका कंजुगेट बेस स्ट्रॉन्ग होता है। क्लियर है? तो ये, ये कंजुगेट बेस बनेगा वो वीक बनेगा, तो यहाँ इसे बोले स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो ये क्या बना भाई, स्ट्रॉन्ग एसिड, एसिड में से एच पॉजिटिव आयन निकालो तो क्या बनेगा, कंजुगेट बेस। तो एसिड का एच पॉजिटिव आयन, तो ये क्या बना, कंजुगेट बेस। यस बेटा, याद है किसी को, ये पीछे था ये कंजुगेट बेस। तो ये क्या होगा, कंजुगेट बेस वीक होगा ना, ऊपर यही लिखा हुआ है एसिड का, जो एसिड से strong acid weak conjugate base बनाएगा, और उल्टा भी होगा, स्ट्रॉन्ग बेस जो होगा वो वीक कंजुगेट एसिड बनाएगा, ठीक है। और दूसरा देखो, ये इसने वीक कहा था, यहाँ लिखा हुआ है, ये जो रेड लाइन में मैंने अंडरलाइन कर रखा है ये वाला पार्ट है ना, इसको ग्रीन से बॉक्स कर देता हूँ। तो ये क्या कह रहा है यहाँ पे, तो ये वीक है, अगर कोई एसिड वीक है तो उसका कंजुगेट एसिड, ये कंजुगेट एसिड है उसका। एसिड में से H positive ion निकलने के बाद जो बनता है वो कंजुगेट बेस बनता है। तो एसिड में से H positive ion निकाल दिया, कंजुगेट बेस बन गया। यस, तो ये कंजुगेट बेस क्या होगा? अगर एसिड वीक था तो कंजुगेट बेस क्या बनेगा? स्ट्रॉन्ग बनेगा। यस बेटा, क्लियर है ये बात सभी को?
Yes sir.
Yes sir.
इसको याद करना, याद रख लेना, वरना भूल जाओगे।
Yes sir.
मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इस क्लास को अच्छे से याद रखना, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं इसमें, तो आपको सारी चीजें याद रखनी है, ग्रेट तरीके से याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं अब। तो रिएक्शन will, अब ये वो एक और चीज देखो भाई, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। Reaction will always favour in direction from the stronger acid to a weaker acid, या फिर कह सकते हो stronger base to a weaker base. Reaction जो है स्ट्रॉन्ग एसिड से वीक बेस की तरफ जाती है, ठीक है, या स्ट्रॉन्ग एसिड से वीक एसिड की तरफ, या स्ट्रॉन्ग बेस से वीक बेस की तरफ। मतलब किस तरफ रिएक्शन जाएगी? अगर स्ट्रॉन्ग एसिड होगा वही रिएक्शन करेगा और वो दूसरी तरफ प्रोडक्ट बना देगा। तो यहाँ ये वही कह रहा है कि स्ट्रॉन्ग एसिड रिएक्शन करेगा या स्ट्रॉन्ग बेस रिएक्शन करेगा और वो प्रोडक्ट बनाएगा। तो यहाँ आपको एक रिएक्शन दे रही है, अभी किस तरफ जा रही है? दोनों तरफ है ये, देख लो यहाँ ये वाला जो साइन है ये दोनों तरफ, इसका मतलब दोनों तरफ जा रही है ये, राइट भी लेफ्ट भी। बट इसमें के ए की वैल्यू दे रखी है, के ए को आप के सी समझ सकते हैं, equilibrium constant in term of concentration, ये वैसा ही है, ठीक है। बताऊंगा ये आगे आएगा कि के ए का एक्चुअल मीनिंग क्या है, बिल्कुल वही चीज है, कोई फर्क नहीं है। अब हमने कहा था कि के सी की वैल्यू टेन रेज पावर थ्री से ten raise power minus three अगर के सी की वैल्यू होती है, ठीक है, ये अगर ये के सी है, के सी, then क्या होता है, रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट अप्रोक्स क्या होते हैं, अप्रोक्स इक्वल होते हैं। यस गाइस, क्लियर है बेटा? ये ये हमने पढ़ा था इक्विलिब्रियम Constant वाले लेसन में, ठीक है।
Yes sir.
और अगर टेन रेज पावर थ्री से केसी की वैल्यू ज्यादा हो तो क्या होता है, तो प्रोडक्ट की तरफ प्रोडक्ट ज्यादा होंगे, प्रोडक्ट फेवर करेगा ना, ये प्रोडक्ट फेवर करेगा, प्रोडक्ट ज्यादा होंगे, ठीक है। और अगर केसी की वैल्यू रिवर्स हो, केसी जो है वो लेस देन हो, इससे भी कम, टेन पावर माइनस थ्री से भी कम हो, तो रिएक्टेंट बनेंगे, फिर रिएक्टेंट को फेवर करेगा वो, रिएक्टेंट बनेंगे, है ना, रिएक्टेंट को फेवर करेगा।
Yes sir.
तो यहां पर अब देखो इसने टेन एस पावर माइनस फाइव दे रखी है, वन पॉइंट एट का कोई मतलब नहीं है, टेन पावर माइनस फाइव बहुत कम होता है, टेन पावर माइनस थ्री से भी कम होता है। तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये रिएक्टेंट बनाएगी, मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी रिएक्शन, क्लियर है?
Yes sir.
पीछे का मैटर जो है वो ऐसे काम आता है। तो ये बैकवर्ड में जा रही है, ये समझ में आ गया, मतलब ये प्रोडक्ट बनाएगी, प्रोडक्ट बनाएगी। इसका मतलब क्या है? ये था एसिड, ये था बेस, ये क्या बनेगा? एसिड का एच पॉजिटिव आयन हटा दो तो क्या बनेगा? कंजुगेट बेस। एसिड का एच पॉजिटिव आयन डोनेट करने के बाद जो बचता है वो कंजुगेट बेस बचता है, और वो क्या है? ये कंजुगेट एसिड है, H three O positive. Clear है भाई? जो लास्ट बच गया ये कंजुगेट एसिड बच गया। ठीक है, चलो इसको एक अलग कलर से मार्क कर देते हैं कि ये कंजुगेट एसिड है, ये है कंजुगेट एसिड। अब क्योंकि ये रिवर्स डायरेक्शन में जा रही है तो इसका मतलब कंजुगेट बेस जो है वो स्ट्रोंग है वाटर वाले बेस से, और कंजुगेट एसिड जो है वो स्ट्रोंग है कार्बोक्सिलिक एसिड वाले एसिड से। यस बेटा, ये क्लियर हुआ?
सर एक बार रिपीट करना।
देखो क्या है, ये तो कंजुगेट एसिड बेस तो समझ में आ गए होंगे तो, लेकिन ये डायरेक्शन किधर है? ये डायरेक्शन है इसकी इस तरफ। अब उसने ऊपर लिखा है कि स्ट्रोंग एसिड से वीक एसिड बनता होता है और स्ट्रोंग बेस से वीक बेस, तो ये जो कंजुगेट बेस है ये स्ट्रोंग है इसका मतलब, और ये वीक है क्योंकि इस डायरेक्शन में जा रही है, वीक की तरफ जा रही है, तो कंजुगेट बेस जो है वो स्ट्रोंग है। ठीक है, और कंजुगेट एसिड ये भी स्ट्रोंग है। क्लियर है? तो ये स्ट्रोंग से वीक की तरफ जाएगी, तो यानी कि ये वाटर जो है ये वीक बेस है और यहाँ ये जो एसिड है ये भी वीक एसिड है। क्लियर है? उल्टा होगा, जिस डायरेक्शन में जा रही है रिएक्शन, जिस डायरेक्शन में जा रही है इसका, जिस भी डायरेक्शन में जाएगी इसका मतलब होता है कि वो स्ट्रोंग से वीक की तरफ जाती है।
यस सर.
ठीक है, तो यानी वो इस तरफ जा रही है, इस डायरेक्शन में जा रही है, तो इस डायरेक्शन में दोनों वीक हैं, एसिड और बेस दोनों वीक हैं दूसरे के मुकाबले। बस सीधी सी बात ये है। क्लियर है? That is the all about the slide. तो ये अब आपको एसिड स्ट्रॉन्ग कौन सा है, वीक कौन सा है, किस डायरेक्शन में जा रहा है, इक्विलिब्रियम कैसे बनता है, ये दो तीन स्लाइडों में बहुत सारा मैटर। आगे बढ़ते हैं। अब एम्फोटेरिक स्पीसीज क्या होते हैं भाई? जो एसिड के साथ बेस की तरह बिहेव करें, बेस के साथ एसिड की तरह बिहेव करें। Species, species which लो तो सीधा याद करो, ब्रोंस्टेड लॉरी का कुछ नहीं करना आपको। क्लियर है? जो एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव करते हैं ना, उनको बोलते हैं एम्फोटेरिक। अब वो एसिड बेस दोनों की तरह कब बिहेव करेंगे? वो एसिड के साथ बेस और बेस के साथ एसिड की तरह बिहेव करते हैं। कैसे? Let's see. ये HCl है, इसके अंदर वाटर है, तो HCl acid होता है, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। वाटर जो है वो बेस होता है, ये भी सबको पता है, ठीक है। HCl is acting acid और वाटर बेस की तरह बिहेव कर रहा है इसमें। नेक्स्ट रिएक्शन देखो भाई, रिएक्शन हो गई H3O positive और क्लोरीन नेगेटिव बन गया, अमोनिया प्लस वाटर, अमोनिया और वाटर, अमोनिया बेस होता है, बेस, और वाटर यहाँ पे एसिड की तरह बिहेव कर रहा है। तो वाटर ऊपर तो बेस था ना, नीचे एसिड बन गया, तो यहाँ पर एसिड के साथ ये बेस जैसा बन जाता है, बेस के साथ ये एसिड जैसा बन जाता है, ठीक है।
Yes sir.
तो ये बेपेंदी का लोटा है। बेपेंदे का लोटा क्या होता है पता है? गोल लोटा, जिसका नीचे से गोल होता है, वो रखने वाला बेस नहीं होता। पेंदा मतलब बेस, जिस लोटे में नीचे रखने के लिए बेस नहीं होता उसको बोलते हैं बेपेंदी का लोटा। वो किधर भी लुढ़क जाता है। कैसे लुढ़केगा? आपने जहाँ पे लोटा रखा है, जिस तरफ आप ढलाओगे उसको, जिस तरफ इधर टेढ़ा कर दोगे इधर हो जाएगा, इधर टेढ़ा कर दोगे इधर हो जाएगा, जिस तरफ टेढ़ा कर दोगे उसी तरफ हो जाएगा। ये वही है, एम्फोटेरिक स्पीसीज वही होते हैं, बेपेंदी के लोटे। क्लियर है सभी को? ये बेपेंदी के लोटे हैं बस, और कुछ नहीं है, ठीक है। तो भाई वाटर is amphoteric, क्यों? ये एसिड और बेस दोनों, here water is acting as acid and ammonia is base. तो यहाँ पर वाटर जो है वो एक्टिंग एज एसिड है और ऊपर क्या है, वाटर एज बेस, यहाँ वाटर बेस था। ठीक है बेटा, समझ में आ गया? एग्जाम्पल याद रखना, पेपर में ये क्वेश्चन आता होता है और एग्जाम्पल आपको खुद अपनी जेब से देना, याद रहेगा तभी। आज वाला मैटर, आज वाली अगर क्लास आप लोगों को अच्छे से याद रहती है, that's mean कि आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो, सीधी और साफ चीज, ठीक है। और अगर आज की क्लास अच्छे से याद नहीं रहती तो इसका मतलब आप कुछ नहीं कर रहे, यही वो वजह है। अब आपने आज की क्लास में काफी सारे कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे ना, उनको लिख लिख के याद कीजिए, स्लाइड में देखिए, ठीक है। अभी मैं अपलोड कर दूँगा नोट्स, याद कीजिए और लिख लीजिए, याद कर लिए और याद कीजिए और लिख लीजिए, that's it, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Relationship between K A and K B, K A और के बी के बीच में रिलेशनशिप क्या होता है? पहले के ए और के बी क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। तो देखो भाई एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। एक मिनट रुकिए बेटा, आ, मेरी एक और क्लास है अभी, वो मैं स्टार्ट कर देता हूँ, ठीक है। आज क्या वार है भाई? वेडनेसडे है ना।
ठीक है, तो अभी देखिए रिलेशनशिप, तो रिलेशनशिप से पहले के और के बी होते क्या वो आपको पता होना चाहिए। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, C H three C O O H plus water, water के साथ में इसकी रिएक्शन करवाएँगे तो क्या बनेगा, सी एच थ्री, ये एच पॉजिटिव आयन छोड़ देगा वाटर में, C O negative plus H three O positive. ठीक है, वाटर के साथ H three O positive ion जुड़ गया। अब इसका केसी लिखना हो तो केसी लिखना आता है सभी को, equilibrium constant in term of water क्या होता है, product raise to their power of concentration divided by ये दूसरा product O positive raise to their power of coefficient, coefficient इनका वन है, सबके आगे वन वन लगा हुआ है, ठीक है, बैलेंसिंग में वन है सबके आगे, तो रिएक्शन नीचे लिखेंगे प्रोडक्ट और reactant raise to their power of coefficient, दूसरा reactant raise to their power of coefficient. Yes बेटा, ये समझ में आ गया?
Yes sir.
ये केसी होता है, हम ऑलरेडी जानते हैं। अब इसमें देखो, क्योंकि एसिड हम हमेशा याद रखना आपके सिलेबस में है भी वही, हम हमेशा डाइल्यूट सॉल्यूशन लेंगे, कंसंट्रेटेड तो लेंगे ही नहीं, हमेशा डाइल्यूट सॉल्यूशन की बात करेंगे। तो डाइल्यूशन का मतलब सोलवेंट ज्यादा है, पानी ज्यादा है, सोल्यूट कम है, नमक कम है, या एसिड कम है, या बेस कम है। तो ये एसिड कम लिया हमने, एक चुटकी नमक एक लीटर पानी में डाल दिया, तो इस एक ली-, एक चुटकी, अ, एसिड ने कुछ हमारा पानी यूज कर लिया। कितना? एक चुटकी पानी यूज कर लिया। तो क्या एक लीटर पानी में से कुछ घटा क्या? नहीं घटा, वो कांस्टेंट ही रहेगा, यानी जो बदले ना, कांस्टेंट जो बदले ना। तो यहाँ पर वाटर जो है वो कांस्टेंट है। यस गाइस, ये बात समझ में आई? वाटर कांस्टेंट है, तो ये डिवाइड में मैं इसको दूसरी तरफ लेके आ सकता हूं। तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं कि के सी को मल्टीप्लाई कर दूँ वाटर से, तो क्या बचा दूसरी तरफ? दूसरी तरफ बचेगा, बाकी सब तो बचेगा ही ना, C H three C O O negative, H three O positive, इन दोनों की multiply raise to their power of coefficient, coefficient सबका वन वन है, डिवाइड में क्या रहा, बाकी का जो बचा खुचा हमारा नमक रह गया जो पानी में नहीं घुला, ठीक है, बिना घुला नमक, इसकी पावर वन, वाटर तो इधर आ ही गया। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई से एक नया, दोनों कांस्टेंट है ना, तो दोनों कांस्टेंट की मल्टीप्लाई से एक नया कांस्टेंट बन गया, इसको बोलते हैं के ए, क्योंकि ये एसिड था, that is why इसको बोलेंगे K A, equilibrium constant for acid. Yes guys, समझ में आया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर एसिड?
यानी ये होता है Equilibrium equilibrium constant ही होता है, बस इसको वाटर से मल्टीप्लाई कर रखी होती है बस।
Yes sir.
सेम फॉर बेस अगर ये एसिड की जगह रिएक्शन होती बेस वाली तो वही प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट कर दे, पानी को उस तरफ़ ले जाते, वो के सी इंटू वाटर होता, वो क्या बन जाता के बी बन जाता। Equilibrium constant for base yes बेटा, समझ में आ गई सबको? के सी और के के ए और के बी समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं जरा। ओके अब जरा ये रिएक्शन देखते हैं भाई। ये रिएक्शन थोड़ी सी कॉम्प्लिकेट लगेगी, ये बस last slide of the lecture है, इसके बाद हम कुछ नहीं पढ़ने वाले हैं। तो देखो relation between K and K B K और के बी का रिलेशन करने वाले हैं तो हमने एक रिएक्शन ली, जिसके अंदर ये पहला पार्ट है इसका, जिसके अंदर एक एच ए था एसिड था वाटर था तो हमने बनाया एच पॉजिटिव आयन और ए नेगेटिव ठीक है? के ए लिख दिया डायरेक्ट क्या निकलेंगे? Product water H three O positive वाला और A negative product A negative divide by reactant reactant में वाटर गायब है, देखो ये वाला गायब है यहाँ से, ये इसने यहाँ मल्टीप्लाई डिवाइड में नीचे लिया ही नहीं, क्यों? क्योंकि इसको मल्टीप्लाई कर दिया केसी से तो वो के ए बन गया यस तो ये तो सीधा समझ में आ गया होगा। हाँ बेटा।
Yes sir.
हम्म अब दूसरे वाला देखो जरा, ये थोड़ा सा आपको अलग लगेगा, इसलिए इसको भी याद रखना पड़ेगा। ये क्या कहता है कि ये जो ए था ना, इसको उठा लिया इन्होंने, ए को यहाँ से उठा लिया, ठीक है, और कह रहा है कि ये ए रिवर्स, यहाँ तो इस रिएक्शन में तो रिवर्स जा रहा है, डेफिनेटली इस रिएक्शन में रिवर्स जा रहा है, ठीक है, लेकिन ये क्या कहता है कि इसकी बजाय ये जो दूसरा पानी, कोई और पानी का मॉलिक्यूल उससे रिएक्शन कर ले और फिर उससे H A plus O H negative बना दे, ऐसा भी हो सकता है। तो ये दूसरी रिएक्शन है और ये आपको याद रखनी है, you should have to learn this, ठीक है, क्लियर है। तो ये जो अब ये बेस था क्योंकि, तो यहाँ हम निकालेंगे product by reactant raise to their power coefficient, तो वो के बी निकलेगा। तो के बी क्या निकलेगा, प्रोडक्ट तो एच ए और ओ एच है, एच ए और ओ एच, और रिएक्टेंट में वाटर नहीं है, ए नेगेटिव अकेला लिया है, तो इसको बोलेंगे K B. Yes, reaction number two, K B समझ में आई होगी, क्लियर है ये।
Yes sir.
अब देखिए तीसरा इसने क्या किया, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, के ए और के बी को दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, जो भी आया उसको काटा पीटा, काटने पीटने की परवाह मत करो, सीधी सी बात है, के ए और के बी की मल्टीप्लाई ये आ जाएगी, यहाँ इक्वल का साइन नहीं है, ये आएगी। क्या आया, O H negative ion multiply में H three O positive ion. H three O positive ion का क्या मतलब होता है, हाइड्रोनियम आयन है ये। एसिड जब भी H positive ion S, का एसिड का H positive ion water में डिसोल्व होता है, वो H three O positive ion बनाता है, मतलब इसमें H positive ion already है, तो हम इस H positive ion को बाहर निकाल लेते हैं, अकेला H positive ion लिख दिया मैंने, और OH नेगेटिव आयन। ये दोनों क्या है, अगर इन दोनों को मिला दूँगा तो Ka और Kb को लिखते हैं Kw, ये है Kw। अब ये लास्ट फॉर्मूला है, ये डिराइव हुआ है, देखो बेटा, सीधे शब्दों में एक बात, डेरिवेशन याद होती है बहुत अच्छी बात है, नहीं याद होती है तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन अगर फॉर्मूला याद होता है तो बहुत ही अच्छा है, और अगर याद नहीं होता है तो बहुत घटिया बात है। सीधी बात, फॉर्मूला तो याद करना ही है चाहे कैसे भी करो। ये फॉर्मूला है, you should have to learn this. ऊपर वाला को कचरा या समझ में नहीं आता, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन नीचे वाला अगर याद नहीं रहता तो मेरे को ज्यादा फर्क पड़ता है, भले ही आपको ऊपर वाला सारा समझ में आ गया और आपको करना आता हो, पर मैंने आपसे फॉर्मूला पूछ लिया तो आपको कि सर मैं डिराइव करके बताऊंगा, no I don't tolerate that. मुझे वो याद चाहिए फिंगर टिप्स पे। के डब्ल्यू क्या होता है? एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव की मल्टीप्लाई होती है, और ये एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव क्या होते हैं सोचो जरा। ये एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव वाटर होते हैं, वाटर। तो ये के डब्ल्यू जो होता है ना, वो equilibrium, equilibrium constant for water, याद रखना ये होता है। ये भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये ऊपर वाला और नीचे वाला ये दोनों फॉर्मूले एक ही हैं, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर H और OH को मिला दोगे तो पानी बनेगा, तो इन दोनों के आयंस की मल्टीप्लाई जो है वो पानी के आयंस की मल्टीप्लाई है, तो इसलिए इसको बोलते हैं K W, equilibrium constant for water. जैसे एसिड के निकाल लिए निकाला, बेस के निकाल लिया, वैसे ही वाटर के लिए ये ऐसे निकलता है। यस बेटा, ये क्लियर हुआ सबको? यस और नॉट? सबको क्लियर है?
Yes sir.
तो नीचे वाले दोनों फॉर्मूले जो इंपॉर्टेंट लिख रखे हैं ये याद रहना चाहिए, और साथ में के ए कैसे निकालते हैं ये मैंने आपको जो बताया ना डेरिवेशन, एक ग्रीन पेन से आपके राइट साइड में लिखी हुई है, बस ये याद रहना चाहिए। ऊपर ये बने कैसे नहीं याद रहता, कोई परवाह नहीं है, बिल्कुल भी सोचना भी मत, परवाह भी मत करना, क्योंकि करने की जरूरत भी नहीं है। That's it, that's all for the today's lecture guys. किसी का कोई डाउट है तो वो डाउट पूछ सकते हो बेटा। आज के लेक्चर में इतना ही था, और सारा लेक्चर इंपॉर्टेंट है, सारे लेक्चर को याद करना है आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे हम इसके बिना आगे इक्विलिब्रियम में नहीं चल पाएंगे, और इक्विलिब्रियम में देखो सारी चीजें आसान है, मुश्किल नहीं है, ठीक है, लेकिन इक्विलिब्रियम में इसके बिना चलना मुश्किल हो जाएगा। That's it, ठीक है। तो मैं रिकॉर्डिंग ऑफ कर रहा हूं और आप।